हेलो रिवान, वेलकम टू फार्मारोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मारोक्स की यूट्यूब एज्यूकेस्टनल चैनल में आपका स्वागत है इन टोडेश वीडियो लेक्चर, वी विल स्टड़ी इन डेटेल अबाउट दे एक्जीमा तो ये वीडियो लेक्चर में हम डेटेल में स्टड़ी करने वाले हैं एक्जीमा के बारे में कि एक्जीमा होने की जो कारण की जिसको हम कहते हैं reason की जो हमारे होते हैं किसी भी disease के causes फिर उसकी जो लक्षन की जिसको हम कहते हैं sign and symptoms और कौन से medicines को यूज़ करके ये condition को हम treat कर सकते हैं तो हो गए उसके उपाए तो eczema के जिसको हम कहते हैं dermatitis कैसी condition की जब हमारी जो skin है उसका होता है infection और ये skin infection के कारण ये जो skin होती है उसके उपर आप देखो तो skin के उपर develop होते है racist develop होते हैं प्लस skin जो है वो होती है damage और वहाँ पर आपको देखने को मिलता है inflammation प्लस यहाँ पर diagram के according to वहाँ पर आपको देखने को मिलता है redness तो ये condition होती है eczema की कि इसके बारे में हम ये lecture में study करेंगे कि किस तरह से इसको हम treat करें कौन से अलग-अलग उपाय है remedies वगेरा है कि जिससे हम इसको treat कर सकते तो शुरू करते है lecture में expert lecture by a mercer, assistant professor and founder of pharma rocks thank you for being one leg family of pharma rocks updated रहिए pharma knowledge के साथ access कर ये study material, test series, video lecture on F, pharma rocks कि pharma rocks के आप उपर आपको test series, video lecture and study material access करने को मिल जाएगा कि अगर आपके पास iPhone है तो Google Play Store पर से अगर आपके पास iPhone है तो App Store पर से डाउनलोड कर सकते हैं लिंक हमने description box में आपको दे दी है तो शुरू करते है lecture में तो सबसे पहले जानिए definition regarding the eczema तो eczema कि जिसको हम कहते है dermatitis is a group of disease that result इने inflammation of the skin that result इने inflammation of skin तो inflammation of skin क्यों कहते है इसको तो जाने तो जो word है dermatitis dermatitis तो जिसके अंदर जो dermis का जो मतलब होता है that means कि skin और जो titis है उसका मतलब होता है inflammation जिसका मतलब होता है inflammation तो जब ये word पुरा तयार होता है dermatitis तो dermatitis word का जो meaning होता है that is skin inflammation तो ये ऐसे टाइप के skin disease है कि जिसके अंदर आपकी skin के उपर inflammation भी देखने को मिलता है और साथ में वहाँ पे develop होते है रेसिस और वो रेसिस के अंदर आपको itching के भी sensation होते है as well as वहाँ पे आप ये जो diagram के according to skin जो है वो काफी आपको dry देखने को मिलेगी skin जो है वो हो जाएगी rough skin आपको देखने को मिलेगी वहाँ पे redness हो जाएगा and जो हम यहाँ पे देख रहे कि ये वाले जो portions ये सब है कि वो हम कह सकते है कि वहाँ पे develop हुआ है ये inflammation inflammation मतलब कि जो हिंदी में कहते है हम कि सूजन आना कि वहाँ पे जो सूजन आ जाती है ऐसा produce होता है कि जो inflammation हम कहते है तो ये condition हम कहते है medical terms के अंदर eczema कि उसके लिए दुसरा भी एक word है that is dermatitis तो दोनों एक दुसरे के synonym है कि eczema is equal to the dermatitis तो this disease is characterized by itchiness, red skin and rashes कि जैसे मैंने अभी आपको बता है कि ये disease के इंदर mainly जो हम देखे तो skin जो है वो patient के dry हो जाती है rough होती है redness देखने को मिलता है और वहाँ पर उसको eaching के भी sensation होता है वहाँ पर eaching के भी sensation होते है कि जिसको हम कहते है खुजली in case of short duration there may be small blisters while in long term cases the skin में become thicken मतलब कि कई बार skin जो है वह काफी ठीक हो जाती है कि जब कोई condition long term condition होती है कि काफी काफी दिन तक समझो कि ये disease चलता है तो आपकी जो skin है वो ठीक हो जाती है और जब short duration का ये problem होता है तो उसको आपको सिर्फ small blisters देखने को मिलेंगे skin के उपर और जब आपको उसकी treatment करवाते है तो treatment के बाद वो फिर से normal हो जाता है तो कोजीस क्या है what are the reasons behind the eczema तो वो reasons जानते तो सबसे पहले हम reason देखनेंगे that is कि abnormal function of the immune system कि हमारी जो immune system है उसका जो function है वो हो जाता है abnormal और जब abnormal function होता है immune system का तो उसके करण जो disturbance produce होते है हमारी immune system के अंदर जो cells associated होते है कि जो हमें immunity provide करते है उनका जो function जब abnormal हो जाता है तो किसी भी तरह कि ये जो antigenes या फिर कोई allergens हमारी body के अंदर enter होते है तो उनके करण तुरंत आपको उसकी allergy के करण हो सकता है skin के उपर ये skin का infection कि जो है eczema type का तो ये एक reason बनता है second reason है कि skin barriers की defect defect है बड़ किसकी तो skin के जो barriers होते है उनकी defect के करण क्या होता है they allow moisture out मुलब कि skin का समझो कि जो layer है आपकी तो skin के layer में से moisture जो है वो remove हो जाएगा और jumps in जबकि उसके अंदर जो jumps है वो होगे enter तो skin में से एक तो moisture गाइब हो जाएगा moisture remove होगा जिसके करण skin क्या होगी आपकी dry होगी और जब उसके अंदर jumps enter होगे, bacteria enter होगे तो वो bacteria वो skin को क्या करेंगे? damage करेंगे, skin का करेंगे infection और वो आगे जाके condition बनेगी एकजेमा की तो यह एक, दुसरा एक main reason है कि जिसके करण किसी भी person को होता है एकजेमा की, जो skin के जो barriers हमारे जो होते है वो जब अच्छे से काम करते थे तो proper उसके अंदर moisture बना रहता है और यह germs वगेरा को उसको अंदर नहीं आने देते बट जब यह skin के barriers defective हो जाते है अलग-लग disease के करण, disorders के करण, immune system के problem के color, allergy के करण तो उस वक्त, जो है, वो moisture out हो जाता है जिसके करण skin dry होती है और germ center होने से skin damage होती है तो यह second reason third reason जाने, that is endocrine disorders कि जब किसी को thyroid disease होती है thyroid related की hyperthyroidism हो या फिर hypo दोनों condition में eczema हो सकता है, itching हो सकती है, skin disease हो सकती है number four की microbes include the bacteria such as staphylococcus aureus यह जो diagram में हम यह जो diagrams के अंदर जो bacteria देख रहे है वो है staphylococcus aureus तो वो bacteria के infection के कारण भी यह skin disease हो सकती है जिसको हम कहते है, eczema फिर viruses के कारण and कुछ जो fug होती है, fungi होती है वो भी responsible होते है eczema के लिए फिर जब environment change होता है कि temperature समझे की increase होता है कि hot weather हो या फिर बहुत ज़्यादा cool या फिर cold weather हो जाए तो ऐसे condition में भी eczema होता है कि इस लोगों को और वो allergy के कारण भी आपको exempt होता है कि समझे कि sorting Oils कि कुछ Oils के कारण कि Sमझे कि का आपको कुछ ऐसे Oils खाते है तो उनके कारण तोरण skin disease हो जाती है, allergy हो जाती है कुछ ऐसे फाल खा लेते है आप कुछ ऐसे सबजी खा लेते है कि जिसकी आपको. Jersey है मतलब कि कोई भी फूड की जूसको क्हाने से आपको allergy होती है उसके करण भी आपको eczema हो सकता है फिर कुछ लोगों के अंदर ये genetics भी कली भी होता है कि जो हम बात करें कि family history के तोर पे कि family history है किसी को eczema की तो आगे जाके ये genetically उसकी जो अगली जो पेड़ी अगेरा होगी उसके अंदर भी वो देखने को मिलेगा दूसरी reasons की जो अभी मैंने already आपको बता है कि जो environmental factor की hot and cold temperatures कि very hot and very cold weather जब सामने high and low humidity perspiration from exercise can bring out the eczema कि कई बार आप notice करना कि जब आप ऐसे weather के अंदर आप जाते हैं मतलब कि आप traveling करके कुछ हैसे area में जाते कि जहाँ पे जो weather है वो समझे कि काफी humid weather है plus humidity के साथ साथ उसका जो temperature है वो high रहता है तो hot and humid climate के अंदर तुरंद जो है वो कुछ लोगों को ये eczema हो जाता है कि उनके जो skin के ओपर आप देखे के तो racist develop होंते आपको देखने को मिलते हैं तो वो condition जो आगे जाके eczema बन सकती है तो ये temperature या फिर climate जो हम कहते हैं तो वो या फिर समझे के आप जहाँ पे रहे रहे वहाँ पे भी समझे के climate change हुआ है और ये climate change usually हम देखे तो इस टाइप का climate change कि humidity ज्यादा हो और temperature भी हाई हो तो ऐसे season को हम कहते हैं कि monsoon में जब तक बारिस नहीं आती कि बारिस का भी समय नहीं हुआ है मतलब कि ऐसा atmosphere के अंदर humidity तो है बड़ अभी तक बारिस नहीं हो जिसके करण क्या होता है जो atmosphere बनता है hot and humid तो ऐसे atmosphere के अंदर बहुत सारे लोगों को ये eczema होता है तो ये eczema जो है वो seasonal कहा जाता है कि जब फिर से weather normal हो जाता है तो ये eczema automatically disappear भी हो जाते है next है एक hormonal changes कि ये usually जो women's के अंदर होता है कि जब hormonal changes होते है और especially during the pregnancy कि उस वाक्त या फिर menstrual cycles के दोरान भी जब hormonal disturbance है किसी के अंदर hormonal problems है तो females के अंदर ये एक hormonal changes के करण इसकी imbalance के करण भी eczema हो सकता है आपके skin के उपर पिर कुछ ऐसे irritants जैसे की कुछ soap के आपको कोई soap की allergy है कोई detergent की allergy है कोई shampoo की allergy है disinfectant juice from the fresh fruit meat vegetables वगेरा के समझो की आपको है allergy इसी मेंसे इन मेंसे किसी भी एक कि समझे के कोई soap की आपको allergy है कोई ऐसे particular detergent की allergy है कोई particular एक ऐसे shampoo की allergy है आपको कोई ऐसे vegetable की allergy है meat product fruit है तो उसके करण भी eczema होता है तो यह है उसके causes symptoms जानेंगे हम तो symptoms में तो सबसे पहले eaching कि जो skin है उसके उपर जो person है वो उसको eaching के sensation होते है कि वहापे आपको ऐसा फिलो की वहापे आप eaching करें कि वहापे जैसे खुजाने का आपको मन होता है खुजली होती है वहापे तो वह एक symptom है and may be severe especially at night के रात के दोरान आपको वहापे eaching ज्यादा होती है फिर red to brownies, grey patches कि जो हाथ का जो reason होता है उसके आप और आप यहापे यह देखे कि यह जो हमें देखने को मिल रहे द्याटार brownies और grey patches जैसे हम देख सकते है especially on hands, feet, ankles, wrist, neck, upper chest, styled inside the bend of the elbow, knees and in the infant face and also in scalp very dry skin on affected area और जो affected area है वहापे skin जो है वो काफी dry देखने को मिलती है तो यह सब sign and symptoms हमें देखने को मिलते है eczema के अंदर कई बार यह जो patches develop होते है वो bumpy भी होते है कि जो bump like के यह straight फिर यह से bump जैसे races भी develop होते है eczema के अंदर कई बार उसके अंदर fluid भी feel होता हूँ आपको देखने को मिले तो यह सब symptoms होते है eczema के फिर आप देखे तो small raised bumps के अभी जो मैंने बात की कि small bumps की यहाँ पे देखे यह जगा पे आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे फिर यह जो यह वाला reason है तो यह से आपको यह जो diagram के अंदर यह से बहुत सारे से क्या देखने को मिलेंगे bumps कि जैसे normal skin फिर अचानक से थोड़ा बाग उपर फिर नीचे जैसे road पे bumps आप देखते है same like that road पे जो bumps होते है spread breakers होते है same like that जैसे bumps develop होते है which may leak fluid and crust over when scratch कि जब आप वहाँ पे उसको scratch करते तो उसके अंदर बढ़ा हुआ जो पानी कि bumps with fluid कि यहाँ पे क्या होता है यह जो bumps develop होते है छोटे से उसके अंदर बढ़ा हुआ होता है fluid और जब आप वहाँ पे scratch करते है scratch मतलब कि जब आप वहाँ पे खुजली होती है आपको खुजाते है आप itching करते है तो उसके करण वो जो यह जो bumps थे वो क्या हो जाते है crust हो जाते है और उसका जो fluid है वहाँ पे फैलता है उसके करण क्या होगा कि यह जो fluid है वो आसपास के रिया को भी क्या करेगा infected करेगा जिसके करण यह जो disease है skin disease वो अलग-अलग parts तक फैलती जाएगी फिर जो skin है वो person के थीक हो जाती है crack and scally skin हो जाती है raw sensitive swollen skin from scratching अब क्या होगा कि जब जितना आप scratch करकर करते है तो उसके करन देखिए कि ये वाला जो इतना जो reason आप देखो specialist skin का तो वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि redness देखने को मिल रहा है as well as swelling कि जो यहाँ पर लिखा है कि swollen skin तो ये swollen skin या फिर swelling inflammation आपको वहाँ पर देखने को मिलता है races that are permanently itchy ऐसे races develop होते है कि आपको permanently वहाँ पर itchiness होता है the sensation of itching races that cover much of the body अब देड़े देड़े ये जो races है वह आपकी body को जो है वह almost cover करते जाएंगे कि आपकी जो back का portion है hand का portion है legs के portion है और कई बार देड़े देड़े वह आपके face और आपके जो neck के portion में भी develop होते है और इस तरह से develop हो जाता है skin infections की जो है sign and symptoms of eczema तब उसके treatment कैसे करेंगे तो treatment के अंदर including the avoiding the soap and other irritants की जिससे आपको होती है allergy की allergy के कारण समझे की कोई person को eczema होता है तो उसके अंदर सबसे पहले treatment का option यही रहेंगा की हम avoid करेंगे वो soap या फिर वो irritants की जिसके करण आपको हो रही है allergy second option रहता है कि certain creams या anointments may also provide the relief from itching की जब ये रैसिस के करण ये eczema के करण inflammation के करण जब आपको itching होती है तो वो itching में से आपको relief देने के लिए हम ऐसे cream and ointments दे सकते कि जो आपको relief देगा from itching तीसरा एक option रहता है light therapy using ultraviolet कि याप ये जो diagram के अंदर आप देख रहे है उसके अंदर patient को जो है वो इस तरह से ये जो therapy है वो हम कह सकते कि light therapy तो ये जो light therapy है जिसके अंदर specially UV light की जो हम कहते है अल्ट्रा वायोलेट UV light के अंदर में skin को जो है वो expose किया जाता है जिसके करण जो area infected है eczema के करण वो जो है वो UV rise के करण जो है वो cure होते है फिर option है चोथा topical immunosuppressants like pemicrolimus and tacrolimus तो tacrolimus का एक famous ointment available है मार्केट के अंदर के जिसकी strength होती है 0.1% और वो product रहता है Glenmark का Glenmark pharmaceutical उसको जो है वो manufacture करती है तो वो Rx only मतलब कि prescription based रहेंगे ये जो है रहेंगे Rx only prescription based medications रहेंगी कि जो use होती है to treat eczema तो यहाँ पे देखें कि जो topical tacrolimus का जो product हम देख रहे है कि topical tacrolimus has been approved by the US food and drug administrations कि US FDA के दिवारा approval है and use for the treatment of otopic dermatitis कि जिसको हम कहते है एक्जीमा तो एक्जीमा के लिए जो ये ointment की यहाँ पे लिखा है कि for dermatological use only not for ophthalmic use तो tacrolimus ointment तो उसको सिर्फ आपको skin के उपर ही apply करना है Rx only रहेगा gland mark का यह product है फिर इसको जो है वो proper use करना चाहिए with the direction of the physician की जो भी आपके जो skin specialist है dermatologist आपको जो suggestion देते है उसी according to उनके direction के according to ही आपको यह apply करना है तो at 0.03% concentration it has been approval for the use in children age 2 to 15 years while 0.1% concentration has been approval for use in adult तो उसके जो दो versions के एक 0.1% का भी होता है और दूसरा 0.03 तो जो 0.03% concentration वाला यह product होता है टैक्रोलीमस का वो children's के लिए है और जब आपको adult के लिए use करना है तो वो concentration रहती है 0.1 तो यह देखे यह टैक्रोलीमस 0.1 है तो यह रहेगा सिर्फ adult के लिए और जब आप यही ointment को children's के लिए design करते है तो उसकी strength रहती है 0.03% तो यह अपने देखा टैक्रोलीमस का use for eczema फिर दूसरे जो treatment option है कि cold compressed option है ही हमारे पास कि जो भी affected part से वहाँ पे cold compress से जो eating sensation है readiness से वो हम कम कर सकते है फिर वहाँ पे समझे कि skin dry हो गई है तो dry skin के लिए moisturizing lotion से अपलाई कर सकते है lukewarm and oatmeal बात भी दिया जाता है exama को cure करने के लिए फिर जो नीम के पत्ते होते है neem leaf उसका जो extract वाला जो water है कि जो neem water की जिसके अंदर आपने neem के पत्ते डाले थे और ये neem के पत्ते डालके जब आप वो पानी को उबालते है अच्चे से और वो पानी से जब कोई अच्चे से नहाता है तो ये जो neem water bathing therapy भी काफी effective साभित होती है because जो neem है वो naturally हम बात करते हैं कि naturally उसके अंदर antiseptic activities है उसके जो pharmacological properties देखे तो antiseptic, antifungal वगेरा उसके अंदर प्रॉपर्टी से साथ में antibacterial property भी neem के अंदर होती है तो ये neem extract का water साथ है ऐसे ही medicated soap की जिसके अंदर और neem extract हो दुसरे जिसे medications हो की जो मिला के बनाएंगे कोई medicated soap hydrocortisons की जो over the counter cream साथी है वो patients यूज़ कर सकते है as well as over the counter antihistamines के tablet तो herbals के अंदर जो neem फिर aloe vera और coconut oil ती है तीन option हमारे पास रहते हैं यहाँ पे की neem तो ये जो neem देख रहे हैं के neem जो है उसके समझो की जो leaf है उसकी paste आप बनाते हैं फिर ऐसा water design करते हैं कि जिसके अंदर ये neem की जो leaf होते हैं उसका extract available हो aloe vera समझो की affected part पे apply किया जाते हैं तो उससे भी रहात रहत रहती है पेशन को इचिंग कम होती है फिर वहाँ पे moisturizer प्रोवाइड करेगा और same by the coconut oil तो नीम तो हम जानते कि naturally antiseptic है साथ ही antibacterial है तो वो property देगा aloe vera की moisture प्रोवाइड करेगा same like that coconut oil की जिसके करण dry skin के treatment होगी फिर आगे देखें तो calamand lotion भी option है कि जिसके past B activity है antiseptic and astringent activities है तो ये calamand lotion के अंदर हम देखें तो जो यूज होते है eczema में भी आप यूज कर सकते है उसको फिर empetigo sunburn, dermatitis etching varicose ulcers and psoriasis तो ये सभी skin disease के अंदर ये effective साबित होता है कि आपको eczema है तो वहाँ पर ये pink color का ये जो lotion होता है कि जिसको हम कहते है pink lotion तो ये pink lotion जब कोई person अपलाई करता है affected part के उपर तो काफी उसको राहत मिलती है cooling sensation सा होता है और दिरे-दिरे इचिंग के sensations भी कम होते हैं और उसके अंदर रहा जो kalamine है zinc वगएरा होते हैं ingredient तो वह eczema को अच्छे से treat करते हैं और cure करते हैं फिर हम आगे देखे कि use of medicated powders तो medicated powders के अंदर जो mycoderm है तो mycoderm powder की जो FDC का ये product है कि अपने FDC का नाम सुनाओ के कि जो famous एक pharmaceutical company है तो ये pharmaceutical company डिजाइन करती है ये mycoderm करके एक medicated powder की जिसके अंदर रहता है combination रहता है benzoic acid का salicylic acid and menthol रहता है और साथ में उसके अंदर होता है starch तो ये एक medicated dusting powder जो हम कहते है कि इसे powder की जो category आती है dusting powder पन ये dusting powder के अंदर include होता है medicines जिसके करन उसको हम कहते है medicated dusting powder तो उसमें दुसरा एक option है आपके पास that is closehip dusting powder and absorbed dusting powder तो closehip dusting powder की जो product है sipla का तो ये आप देख सकते है closehip की जिसके अंदर antifungal और antibacterial दोनों activity है और यहाँ पे जो medicine available है वो powder के अंदर that is clotrimazole absorbant dusting powder की जिसके अंदर clotrimazole available है की जो antifungal and antibacterial property provide करेगा और वो भी use होता है in a treatment of eczema उसके लावा जो हमने देखा की absorb तो ये absorb product आप देख सकते हैं की वो भी antifungal powder है और ये जो design होता है ये जो है वो sun pharma का product है की sun pharmaceuticals का अपने तो नाम सुनाई होगा तो ये जो product है absorb antifungal powder की total skin relief यहाँ पर लिखा है means जितने भी अलग-अलग है की etching को control करता है फिर जो fungal infections को treat करता है excess sweat produce नहीं होने देता और eczema, etching वगेरा के अंदर ये काफी powerful साबित होता है ये absorb antifungal dusting पर दोता है यहाँ पर आपके पास तीन option है तीनों में से जो भी आपको suit हो वो use कर सकते हैं तीनों काफी famous pharma company से कि ये FDC है ये sipla का है और ये sun pharma का product है तो तीने काफी effective साबित होते हैं कि जो medicated powder से for eczema next कि जो cold compress कि जहाँ पर भी affected part है वहाँ पर आप जो ice है या फिर ice bag containing जो ये ice bag है वो आप वहाँ पर अपलाई कर सकते हैं कि जिसके अंदर fill up किया हुआ है आपने ice तो ice water है या फिर ice है कि जिससे आप affected part पर दे सकते हैं cold compress तो cold compress से क्या होगा कि जो cold temperature होगा वो itching sensations को कम करेंगे कि जो एक symptom है eczema का कि eczema के अंदर symptom में हमने देखा कि person को affected part के उपर continuously itching होती है तो ये itching को कम करने के लिए reduce करने के लिए cold compress जरूरी है अगर जो reason हमका है कि eczema के अंदर जो itching होती है वो dry skin के करन होती है आपको तो eczema के अंदर होने वाले itching का जो reason dry skin है तो जरूर है तो हम skin moisturizer यूज करें to provide moisture to skin तो skin moisturizer तो आपको बहुत सारे मिल जाएंगे जैसे कि ये संतुर का body lotion होता है नेविया का product देख सकते है vessel इनका dry skin repair है ponds का भी market में available है हिमालिया बहुत सारे ऐसे companies है कि जो screen moisturizers design कर देगी जो lotion के form में भी होती है as well as उनके cold cream भी available होते है even आपको ये suit ना होती हो और directly plain normal जो petroleum jelly होती है वो भी apply कर सकते है to provide proper moisture फिर जो lukewarm बात जो हम कहते हैं कि ऐसा पानी की जिसका temperature 94 से 96 फेरन हिट रहेगा और इसको 15 से लेकर 60 मिनिट तक आप गरम करेंगे और वही पानी के अंदर आप डालेंगे oatmeal कि जिसको हम कहते हैं जहेका दलिया और ये वाले पानी से जब कोई patient अच्छे से बात करता है और बात करने के बाद नहाने के बाद अच्छे से आपकी body जो है वो dry कर ले कि ये जो oatmeal कि यहाँ पे जो आप oatmeal देख रहे हैं तो oatmeal के जो पानी वाला जो पानी है उससे आप अच्छे से जो है वो bathing ले सकते हैं कि जिसको कहा जाता है lukewarm और oatmeal बात फिर medicated जो soap साते हैं कि medicated soap भी जब तक आपको एक्जेमा है itching है तब तक जरूरी है कि आप इस तरह के soap ही यूज़ करें because जो वो वाले जो soap होते हैं जिसके अंदर fragrance होती है normal soap जो हम routine में use करते हैं वो soap यूज़ करने से समझे कि आपको allergy हो जाती है skin disease हो जाती है तो better है कि आप वो soap अगिर avoid करें और try करें ये medicated soap कि जिसके है यहापे हम देख सकते हैं कि clotrimazole होता है उसके अंदर savlon है ketoconazole का medicated soap होवा होता है as well as आपने neem का भी soap देखा होगा neem और aloe vera containing saboo देखा होगा तो जिसके अंदर अलग-अलग agents जैसे के antifungal agent होते हैं, anti-eaching होते हैं skin moisturizers होते हैं antiseptic, antibiotic, fragrance यह सब उसके अंदर add किये होते हैं फिर जो over the counter cream साती है जैसे की beta-methasone है white ointment है and white filled ointment तो beta-methasone की cream की जो betonovate, glycosos methylene का एक famous product फिर white filled ointment कि जिसके अंदर होता है benzoic acid होता है salicylic acid होता है वो भी powerful साबित होता है to treat eczema फिर white ointment कि यह जो betex जो एक काफी famous brand है इंडिया के अंदर कि जो यहाँ पे लिखा है कि eczema, ring warm, itchies cold cracks, pimples सब भी के अंदर यह white ointment effective साब भी तोता है उसका अब market में lotion भी available है फिर जो over the counter hydrocortisons के जो cream कि जिसके अंदर beta-methasone देखे, dexamethasone देखे तो वो containing जो यह creams होते है वो भी काफी फाइदे मन्द होते है effective साबीत होती है prescription based medicine कि जिसका जो dermatologist है वो अच्छे से prescription लिखकर आपको देते है कैसे creams के provide the rapid relief from mild to moderate eczema तो उसका जो option है crota miton relieves the itching and skin irritations caused by the conditions such as itchy dermatitis and allergic races कि जिसको हम कहते है eczema and it can provide the relief from itching for several hours after each application तो यह prescription based रहता है यह product Abbott का है crota miton की जो cream आती है as per the IP तो crota miton cream IP Abbott का product आप देख सकते है और यह रहेगा Rx only रहेगा यह क्या रहेगी Rx only prescription based appointment रहेगा फिर जो antihistamines tablets अदेग लाइक bromfinaramine, satirizine, levosatirizine, chlorfinaramine, klemostine, diphenhydramine, fexofenadine, lauratadine यह सब भी options available होते है कि जब allergies के करण एक्जीमा हुआ है तो वो allergy को overcome करने के लिए as well as जो rashes develop हो जाते है उनको reduce करवाने के लिए और इचीने स्वगरा को भी कम करने के लिए यह आप देख सकते कि finaramine millet कि जो evil करके जो product है evil काफी famous brand है sanofika उसका syrup भी available है market में अब तो उसके लबा लिवो satirizine आप देखो कि जो sipla का यह आपे देख सकते है chlorfinaramine CPM product है satirizine है faxofenadine है तो यह सभी products हैसे है कि जो eczema, eaching वगेरा के जो symptom से उसको reduce करके जो है वापको relieve देते है तो यह था हमारा special lecture eczema के बारे में एक और option है medicines का कि वो है antifungals कि समझे कि fungal infection के कारण eczema हुआ है दूस वक्त clotrimazole ekonazole है mikonazole oxykonazole ketoconazole fluconazole itraconazole और वारिक आर्जोनल वाले आप cream यूज़ करें tablet यूज़ किया जाते है as well as जो आगे हमने देखे कि clotrimazole containing जो medicated powder होता है cream होते है वो सब भी patient जो है वो apply कर सकते है कि जिसके अंदर किसी के अंदर देखो कि mycognazole है किसी के अंदर ketoconazole है fluconazole है clotrimazole तो इस सब भी antifungal agents भी effective और काफी असर दारक साबित होते है eczema के अंदर तो ये जो हमारे lectures होते हैं उसके जो PDF होते है वो आपको मिल जाएंगे farmerox की app उपर कि जो है android app google play store पे apple iphone app on app store link आपको description box में मिल जाएंगी thank you for watching join करिया whatsapp group 9426180836 use करिया farmerox access करिया study material test series video lecture on app farmerox so good luck and all the best